हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ फ्री टाइम Snacks. मीन्स कभी भी आप फ्री बैठे हो और कुछ खाने का मन कर रहा हो तो आप इस रेसिपी को बना सकते हो। बहुत ही टेस्टी खाने में लगता है, बनाना भी इजी है और स्टार्टर रेसिपी है तो आप कभी भी बना सकते हो। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें लेना है चार पीस आलू। आलू कौन सा होना चाहिए? आलू नया होना चाहिए। नया आलू होता है जिसका स्किन बहुत ज़्यादा पतला रहता है, छिलका एकदम जैसे ही आप हाथ से लेंगे और पूरा आसानी से स्किन उतरने लगेगा वो आलू रहता है। ये पुराना आलू का नहीं बनेगा ये रेसिपी, हमेशा ही इस बात का ध्यान रखना है। और अभी सीज़न है ठंड का, तो ये नया आलू मार्केट में आ गया है तो इस रेसिपी को बना सकते हो। अब क्या करना है, सारे आलू का छिलका इस तरह से उतार लेना है, एकदम आसानी से उतर जाता है। अब देखिए चारों आलू का हमने स्किन उतार के रख लिया है एकदम इजी से और अच्छी तरह से धो भी लिया है, क्योंकि नया आलू में बहुत ज़्यादा मिट्टी होता है तो धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अच्छी तरह से। अब इसे क्या करेंगे, पतले पतले लंबे में कट कर लेना है। पतले पतले लंबे में किस तरह से कट करना है, जैसे हम लोग भुंजिया का काटते हैं ना आलू, बस वैसे ही जितना पतला हो सके उतना पतला काट लें। अब इस आलू को हमने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है। तो अब क्या करना है, पूरा ये ड्राई है, सूखा है, हल्का हल्का पानी है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो अब इसमें डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से क्या होता है, क्रिस्पी होता है एकदम। अब इस तरह से मिक्स करेंगे। जो हल्का सा आलू में पानी होता है ना, उससे ये पूरी अच्छे से कोट हो जाएगा। बहुत ज़्यादा कोट नहीं करना है, हल्का हल्का करना है कि सारा आलू का लच्छा है अलग अलग रहे, चिपके नहीं, पानी तो डालना ही नहीं है। तो देखिए ये पूरी अच्छी तरह से इस तरह से एक से दो मिनट तक मिक्स करना है कि चावल का आटा पूरा कोट हो जाए। यदि आपके पास चावल आटा नहीं है तो आप हल्का सा कॉर्नफ्लावर और हल्का सा मैदा डालें, सिर्फ एक चीज़ नहीं, आधा आधा चम्मच दोनों डालें। तो देखिए अब कोट हो गया है। तो अब क्या करेंगे, अब इसमें डालेंगे नमक। नमक थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और जब आप इसे डीप फ्राई करेंगे उसी टाइम नमक डालें। यदि आप पहले नमक डाल के रख देंगे तो इससे पानी रिलीज़ होगा और पानी रिलीज़ होगा तो ये क्रिस्पी नहीं होगा। तो अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे अभी एक साथ आप इतना मिक्स कर लिए, आपको खाना है या दो कोई कोई खा रहे हैं तो क्या करिए, आधा आप किसी बर्तन में रख दीजिए और आधा में ही नमक डालिए तो एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो अभी मिक्स हो गया, तो चलते हैं फिर अब इसे फ्राई करेंगे। अब इसे फ्राई करने का तरीका क्या है, कढ़ाई में तेल गरम करना है। जब तेल गरम हो जाएगा तो बस हाथ से किस तरह से मैं डाल रही हूँ, उंगली से ऐसे ऐसे करके गिरा के डाल रही हूँ, एक साथ नहीं डाल रही हूँ। एक साथ आप डालेंगे तो लोई जैसा हो जाएगा। बस डाल के गैस का फ्लेम हाई कर दें और हाई फ्लेम में फिर तलें। एक बार पलट लेते हैं। चावल का आटा नाम मात्र रहता है, हल्का सा कोटिंग रहता है आलू के ऊपर, तो एकदम ये क्रिस्पी हो जाता है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है आप फ्राई करने में। इस रेसिपी को क्या है, आप खिचड़ी यदि बना रहे हो ना तो खिचड़ी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा बढ़िया जाता है। तो खिचड़ी के साथ आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।
और जिन लोगों को क्रिस्पी आलू बहुत पसंद है, यदि सूखी सब्ज़ी बनाते हैं उसमें तो वो लोग को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। जैसे जैसे मैं चला रही हूँ वैसे ही चलाने का तरीका से ही पता चल रहा होगा कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है और तेल बिल्कुल भी नहीं सोखता है और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि चावल आटा इसमें डाला हुआ है। हल्का सा चावल आटा है ना, तेल में रह जाता है। तो बस अब बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अभी देखिए एक एक पीस अलग अलग है, चिपका भी नहीं है और एकदम क्रिस्पी बना है। जैसे ही आप हाथ से इसे तोड़ेंगे ना, पूरी आसानी से अच्छी तरह से टूटेगा, पता ही नहीं चलेगा। देखिए फटाफट टूट रहा है, एकदम क्रिस्पी बना है। अब मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। तो अब इसे और ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे चाट मसाला पाउडर और साथ में ही थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर स्प्रिंकल करेंगे, करके अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और गर्मा गर्म क्या ठंडा होने के बाद भी आप खा सकते हैं, ठंडा होने के बाद भी ये ऐसे ही रहेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।